आदर्ने राश्पती जी ने अपने भाशन में आत्म निर्भर भारत को ले करके और आकांगशी भारत को ले करके गत्य दिनों के जो प्रयास है उसके सबन में विस्तार से बात कही है मैं सभी आदर्निय सदेशों का बहुत आभाय व्यक्ते करता हूँ जिनोंने इस महत्वपूर भाशन पर अपनी टिपनी की अपने विचा रखे आदर्निय दिख जी मैं अपनी बात बताने से पहले कल जो घटना घटी उसके लिए दोशब्द जुरू कहना चाहूँगा देश ने आदर्निय लता दिजी यो खोदिया कितने लंबे काल सक जिनकी आवाज ने देश को मोहित किया देश को प्रेविद भी किया देश को भावनाओं से भर दिया और एक अहर नीश संस्कृतिक धरोहर को मजबूत करते लिए और देश की एकता को भी करीब करीब 36 भाशाओं में उन्होंने गाया ये अपने आप में भारत की एकता और अखंडिता के लिए भी एक प्रेर को दान है मैं आज आदर्निय लता देदी जी वो आदर्पुर्वक तरक दान लिए देता हूँ अगर लिए दिक जी इतियासित बात का गवाह है कि दृतिय विश्विद्ध के बाद विश्व में बहुत बड़ाव आया एक नया वर्ड ओर्डर जिसमें हम सब लोग जी रहे हैं मैं साथ देख रहा हूँ कि कोरोना काल के बाद विश्व एक नए वर्ड ओर्डर के तरफ नई व्यवस्ताओं के तरफ बहुत तेजी से आगे बना है एक ऐसा तर्णिंग पॉइंट है कि हम लोग एक भारत के रूप में इस अवसर को घवाना नहीं चाहिए में टेबल पर भारत की आवाज भी बुलंद रहनी चाहिए भारत ने एक लिडर्सिप रोल के लिए अपने आपको कम नहीं आकना चाहिए और इस परिप्रेच में आज हादी के अमरित महुत्साव आज हादी के 75 साथ अपने आप में एक प्रेरक अवसर है उस प्रेरक अवसर को लेकर के नए संकल्पों को लेकर के देश जब आज हादी के 100 साल मनाएगा तब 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 हम पूरे सामर्थ से पूरी शक्ति से पूरे समर्पन से पूरे संकल्प से देश को उस जगा पर लेकर पहुँचेंगे ये संकल्प का समर्प आदनिय अधिक जी बीते वर्षों में देश ने कई क्षेत्रों में मुनभूत व्यवस्ताव में बहुत मजबूती का अनुभाव किया और बहुत मजबूती के साथ हम आगे बढ़े हैं परधान मंत्री आवास योजना गरीबों को रहने के लिए घर हो ये कारकम तो लंबे समय से चला है लेकिन जो गती जो व्यापकता, विशालता, विवितता उसने उसमें स्थान पाया उसके कारण आज गरीब का घर भी लाखों से भी ज्यादा किमत का बन रहा है और एक प्रकार से जो भी पक्का घर पाता है वो गरीब आज लखपती की स्रेणी में भी आ जाता है कौन हिंदुस्तानी होगा जिसके इस बात को सुनकर के गर्वन हो कि आज देश के गरीब से गरीब के घर में सौचालय बना है आज खुले में सौच से देश के गाउं भी मुक्त हुए है कौन खुष लिए है कौन खुष है कौन खुष है अजीका ठीक नहीं है मैं बैठने के लिए थे आप हूँ आपको दड़िवाद करके शुदू करूँ बहुत दन्यवाद आपका प्यार अजरामर रहे रहे प्लीज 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 आज हादी के इतने सालों के बाद गरीब के घर में भी जब रोशनी होती है तो उसकी खुशियां देश की खुशियों को ताकत देए चूले के धुए से जलती हुई आपके साथ काम करने वाले मा को गरीब मा को और जिस देश में घर में गैस कनेक्शन हो ये स्टेटर सिंबोल बन चुका था उस देश में गरीब के घर में गैस का कनेक्शन हो धुए वाले चुले से मुक्ति हो तो उसका आनंद कुछ और ही होता है हमारी मां का भेन है उनका पूरा फ्लीश दण प्लीश बेठिये आपको मैंने प्रयात मोखा दिया तरीका ठीक निये दादा ने दादा को बिच बिच में मोखा देना चाहिए क्योंकि दादा उमर के इस पड़ाओं में भी बजपना का मज़ा लेते रहते हैं आज गरीब का बैंक पर अपना खाता हो आज बैंक जा गए बना गरीब भी अपने टेलिफॉन से बैंक के खाते का उप्योग करता हो सरकार के द्वारा दिये गई राशी सीधी डायरेक बनिफिट ट्रांसफर के दहत उसके खाते में पहुँच दी हो यह सथ अगर आप जमीन से जुड़े हुए होते अगर आप जनता के बीच में रहते होते हैं तो जुरूर यह चीजे नजर आती दिखाई देता है लेकिन दुर्भाग यह है कि आप में से बहुट लोग ऐसे हैं जिनका जिनके सुई काटा 2014 में अड़काफ हुआ है और उससे वो बाहर ही निकल नहीं पाते हैं और उसका नतीज़ा भी आपको भुगतना पड़ा है आपने जो अपने आपको एक ऐसी मांसित अवस्था में बांद के रखा है देश की जनता आपको पहचान गई है कुछ लोग पहले पहचान गए कुछ लोग देल से पहचान गए और कुछ लोग आने वाले सामय वे पहचानने वाले आप देखिए आप जब इतना सारा लंबा उपदेश देते हैं तब भूल जाते हैं प्रचान साल तक कभी आपने भी देश में यहां बैठने का सोभाई तो प्रात्य किया था और क्या तारण है कि आप सोच नहीं पाते हैं अब आप देखिए नादालेंड के लोगों ने आखरी बार 1998 में कॉंग्रेस के लिए वोट किया था करीब 24 साल हो गए ओडिशा ने 1995 में आपके लिए वोट किया था सिरफ 27 साल हो गए आपको भाई एंट्री नहीं में गोवा में 1994 में पून भहमत के साथ आप जीते थे 28 साल हो गए गोवा ने आपको स्विकार नहीं किया पिछली दार 98 में 88 में त्रिपुरा में वहाँ की जनता ने वोट दिया था कि लिए 34 साल पहले त्रिपुरा में कॉंग्रेस का हाल है यूपी बिहार और गुजार आखिर मैं 1985 में करीब 37 साल पहले आपके लिए वोट किया था पिछली बार पस्चिम मंगाल में वहाँ के लोगों ने 1972 में करीब 50 साल पहले आपको पसंद किया था तमिल नारू के लोगों ने तमिल नारू के लोगों ने प्लेश प्लेश तमिल नारू मैं इसके लिए सहमत हूँ अगर आप उस मर्यादा का पालोन करते हैं और इस जगा का उप्योग न करते है और बड़ा दुग्रागे देश का कि सदन जैसी पवित्र जगा देश के लिए काम आनी चाहिए उसको दल के लिए काम में लेने का जो प्रयास हो रहा है और उसके कान जवाब देना हमारी मजबुरी बन जाती है जवाब देना हमारी मजबुरी बन जाती है माने अद्दर जी माने अद्दर जी तमिलनाडू आखिर मैं 1962 में करीब साथ साल पहले आपको मोका मिलाता तेलंगना बनाने का स्रे लेते हैं लेकिन तेलंगना बनने के बाद भी वहाँ की जन्ता ने आपको स्विकार ले जारखन का जन्म हुआ 20 साल हो गए पूर्ण रुप से कॉंग्रेस को स्विकारते नहीं है पिछले दर्वाजे से वो गुशने का प्रयास करते है माने अद्दर जी सवाल चुनाव नतीजों का नहीं है सवाल उन लोगों की नियत का है उनकी नेक दिली का है कि इतने बड़े लोग पंत्र में इतने साल तक सासन में रहने के बाद देश की जन्ता हमेशा हमेशा के लिए उनको क्यों नकार रही है और जहां भी ठीक से लोगों ने रह पकड़ ली दुबारा आपको प्रवेश करने नहीं दिया है इतना सारा होने के बावजुद्भी हम तो एक चुनाव हार जाए ना महिनों तक न जाने एकोसिस्टिम क्या क्या करती है इतना सारा प्रवेश होने के बावजुद्भी ना आपका हंकार जाता है ना आपकी एकोसिस्टिम आपके हंकर को जाने देती है इस बारा दिरंजन जी बहुत सारे शेर सुना रहे थे चलिए मोका मैं भी ले लूँ और जब अहंकार की बात मैं कर रहा हूँ तब तो मुझे कहना ही पड़ेगा वो जब दीन को रात कहें तो तुरंत मान जाओ वो जब दीन को रात कहें तो तुरंत मान जाओ नहीं मानोगे तो वो दीन में नकाब ओड़ लेंगे जर्रत हुई जर्रत हुई आप जर्रत हुई तो हकिकत को थोड़ा बहुत मरोड लेंगे वो मगरूर है खुद की समझ पर बे इंतहा उन्हें आइना मत दिखायो इन्हें आइना मत दिखाओ वो आइने को भी तोड़ देंगे जर्रत हुई जर्रत हुई अजह थी का अम्रित महोट्सो आजह थी के 75 वर्ष में आजधेश आजह थी का अम्रित महोट्सो मना रहा है और देश अम्रित काल में प्रवेश कर रहा है आज हादी की इस लड़ाई में जिन जिन लोगों ने योगदान किया वो किसी दलके थे या नहीं थे इन सबसे परेउट करके देश के लिए जीने मरने वाले लोग देश के लिए जवानी खपाने वाले लोग यहर किसी को समरन करने नगा पुन्य समरन करने का आउसर है और उनके सपनों को याद करते हुए कुछ संकल्प लेने का आउसर है आदन्य दजी हम सब समस्कार से, स्वभाव से व्यवस्ता से लोक कंत्र के प्रतिबद्ध लोग है और आचे नहीं सद्यों से है लेकिन ये भी सही है आलोच न ये जीवन्त लोक कंत्र की जीवन्त लोक कंत्र का एक आभूशन है लेकिन अंद विरोध ये लोक कंत्र का अनादर है सबका प्रयास इस भावना से भारत ने जो कुछ हासिल किया है अच्छा होता उसे खूले मन से स्विकार किया गया होता उसका स्वागत किया जो होता उसका गवरवगान करते बीते दो सालों में सो साल का सबसे बड़ा वैश्विक महामारी का संकत पूरी दुनिया की मानुवजाद जेल रही है जिनोंने भारत के अतीत के आधार पर ही भारत को समझने का प्रयास किया उन्होंने उनको ता संका थी कितना बड़ा विशाल देज इतनी बड़ी आबादी इतनी विविदताया ये आदतें ये स्वभाव शायद ये भारत इतनी बड़ी लड़ाई नहीं लड़ पाएगा भारत अपने आपको बचा नहीं पाएगा यही उनकी सोच थी लेकिन हास्थिती क्या है मेडि इन्लिया कोविटी के कोविट वक्षी नहीं दुनिया में सबसे प्रफाई आप घारत शत्व प्रतीशत पहली डोज इस लक्ष के नीकट करीकरी पहुँच रहा है और लगभग अस्वी प्रतीशत सेकंड डोज उसका पढ़ाव भी पूरा कर लिया है मन्य अद्धिक तोरोन एक वैश्विक महामारी थी लेकिन उसे भी दलगत राजनीती के लिए उप्यूग में लाए जाए क्या यह मानवता के लिए अच्छा है भारत जैसे आपको में बुकत प्रीश माने अद्धिक जी अधि रंजन जी आपको प्रयाप समय प्रयाप को प्रीश माने अद्धिक जी माने अद्धिक जी मैंने तो किसी का नाम नहीं दिया कोई भी टोपी पहन लेने के गया जरोते जी लेकिन जब आप खड़े ही गो गए हैं तो मैं नाम दे करके बोलना चाहता हूँ इस कोरोना काल में कॉंग्रेस ने तो हद कर दी पहली लहर के दोरान प्रीश एक ये माने सद्धिक प्रीश बैठिये ये तरीका ठीक नहीं है आपको मैंने प्रयाप प्लीश बेढ़े प्लीश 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 माने अध्यजी अभी तो मैंने सरफ इतना का हब कर दी प्लीश पहली लहर के दोरान को मैंने पेस जब लोकडाउन का पालन कर रहा था जब डबली ओचो दुनिया भर के लोगों को सला देता था सारे हेल्थ एक्सपर्ट कह रहे थे कि जो जहां है वही पर रुके सारी दुनिया में ये संदेज दिया जाता था क्योंकि मनुश्य जहां जाएगा अगर वह कोरोना से संक्रमित है तो कोरोना साथ ले जाएगा तब कांगरेस के लोगों ने क्या किया मुंबई के रेलवे स्टेशन पर खड़े रह करके मुंबई छोड़कर जाने के लिए प्रोसाइज करने के लिए मुंबई में स्रमीकों को टिकर दिया गया मुफत में टिकर दिया गया लोगों को प्रेरित किया गया कि जाओ महराश्च का महराश्च में हमारे पर जो बोज आए वो जरा कम हो और जाओ तुम उत्तपदेश के हो तुम बिहार के हो जाओ बहा कोराना खलाओ आपने आपने ये बहुत बड़ा पाप किया महा अफरात अभरी का माहोल खड़ा कर दिया आपने हमारे स्थ्रमित भाईयोगानों को अनेख परेशानियों में दटेल दिया और मांदिये देजी उट समाए दिल्ली में ऐसी सरकार थी जो है उस सरकार ने तो जीप पर माईक बांद करके दिल्ली की जुगी जौपनी में गाड़ी घुमा करके लोगों को कहा संकत बड़ा है भागो गाउ जाओ गर जाओ और दिल्ली से जाने के लिए बसें दी आधे रस्ते छोड़ दिया और समी को उपलिये अनि एक मुशिवते पैदा की और उसका कारण हुआ कि यूपी में उत्राघंड में पंजाम में जिस कोरोना की इतनी गटी नहीं थी इतनी तिवरता नहीं थी इस पाप के कारण कोरोना ने वहाँ भी अपनी लपेट में ले लिया मानिय अधे जी ये कैसी राजलीती है मानव जांक पर संकट के सबाए ये कैसी राजलीती है ये दलगत राजलीती कब तक चलेगी आदे ने अधे जी कांग्रेस के इस आचरण थे स्रम नहीं नहीं पूरा देश अचंबित है दो साल से देश सो साल की सबसे बड़े संकट से मुकाबला जूज कर रहा है कुछ लोगों ने जिस प्रकारता व्यवार किया देश उसे सोच में पड़ गया है क्या ये देश आपका नहीं है क्या ये देश के लोग आपके नहीं है क्या उनके सुख दुख आपके नहीं है इतनी बड़ी संकट आया कई राजनितिक दल के नेता जरा आत्मने रिछन करे कितने राजनितिक दल के नेता जो जनता के माने हुई नेता आपने आपको मानते है उन्होंने लोगों को रिक्वेस्ट की हो अपील की हो भई कोरोना का एक ऐसा संकट है पैश्रिक महामारी हैं आप मास्क पहनो हाथ धोना रखो दोगज की धुरी रखो कितने नेता है क्या ये बार बार देश की जनता को अगर कहते तो उसमें कोई बीजेपी की सरकार को क्या फाइदा होने वाला था मोधी को क्या फाइदा होने वाला था लेकिन इतने बड़े संकट में भी इतने बड़े संकट में भी इतना सा पवित्र काम करने से भी चुक गए आज लिए मानियक देखिए कुछ लोग हैं उनको ही इंतजार था कि ये कॉरोना वाइरस मोदी की छबी को चपट में ले लेगा बहुत इंतजार किया और कॉरोना ने भी आपके धहरिय की बड़ी कसोटी की है आए दिन आप लोग औरों को नीचा दिखाने के लिए मात्मा गांदी का नाम लेते हैं मात्मा गांदी की स्वदेशी की बात इसको बार बार दोराने में हमें कौन लोगता है अगर मोदी वोकल फॉर लोकल कहता है मोदी ने कहा इसलिए शब्दों को छोड़ दो भाई लेकिन क्या आप नहीं चाहते हैं देश आत्मन निर्फर बने हैं जिस मात्मा गांदी के अधर्शों की बात करते हैं तब भारत में इस अभियान को ताकत देने में जूरने में आपका क्या जाता था उसका नेत्रुद्वा आप लीजिए मात्मा गांदी जी किया स्वदेश की निर्डे को आगे बढ़ाएगे देश का बला होगा और हो सकता है आप मात्मा गांदी के सपनों को सच होते देखना नहीं चाहते मान्य दग जी आज पूरी दुनिया योग के लिए एक प्रकार से कोरोना में तो योग ने दुनिया भर में जगा बना लीगी दुनिया भर में कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको योग के लिए गर्वन हो आपने उसका भी मजाक उडाया उसका भी घुरोद किया अच्छा होता आप लोगों को कहते हैं भई संकट में घर में हैं ये उगा कीजिए आपको फाइदा होगा क्या नुक्साम था फ्रिक इंडिया मूमेंट चले देश का नौजवान ससकत हो सामर्थ मान हो आपको मोदी से विरोध हो सकता है फ्रिक इंडिया मूमेंट आपके राजनितिक दलों के छोटे छोटे युवान मंच होते हैं अगर हम समने मिल करके अगर इस फ्रिंड इंडिया के द्वारा देश की युवान शक्ति को इस सामर्थ की तरफ आपके पढ़ने के लिए कहते लेकिन उसका भी भी उपास यहने क्या हो गया है आपको मुझे समझ नहीं आ रहा है और इसलिए मैं आज इसलिए कहता हूं को आपको ध्यान में आए कि आप कहां खड़े हैं जी और मैंने इत्यात पताया साथ साल के लेकर पंदरा साल के पूरा काल खाओ इतने राज्य कोई आपको गुशने नहीं दे रहा है मने अद्र जी कभी कभी मैं यह विशेश्ट मैं प्यार से कह रहा हूं नाराज में तो हो जाना मुझे कभी कभी मानिय अद्र जी कि विचारा आता है उनके बयानों से उनके कारकमों से उनके कर्तूत्वों से जिस प्रकार से आप बोलते हैं जिस प्रकार से मुद्दों से जूडते हैं ऐसा लगता है कि आपने मन बना लिया है कि सो साल कख सत्ता में नहीं आना है तोई ऐसा नहीं करता जी थोड़ी सी माशा होती थोड़ा सा भी लगता हाई आप देश की जनता फिर से худार करेगी तो ऐसा नहीं करतेगी और इसलिए खेर अब आपने ही ताई कर लिया है सो साल के लिए तो फिर मैंने भी तयारी कर लिया है माने थे कि ये सदन इस बात का साक्षिल है कि कोरोना वैश्विक महमारी से जो बनी सित्या जो सित्या उत्पन हुई उसको निपड़ने के लिए भारत ने जो बेनान निति बनाई उसको लेकर के बेबबन से क्या क्या नहीं कहा गया किस किस ने कहा बोला आज वो खुद देखेंगे तो उनको ह्रानी हो जाएगी ऐसा कैसे बुलवा लिया किस ने बुलवा लिया पता नहीं क्या बोलती है हम लोग दुनिया की और लोगों से बड़ी बड़ी कॉंफरेंस गज गए ऐसी बाते बुलवाई गई ताकि पूरे विश्व में भारत बद्लाम हो खुद को ठीके रहने के लिए आर्थिक आयोजेन को सहगा भारत कैसे चल रहा है माई गौड क्या कुछ कहा रहा है बड़े बड़े पंडीतों है क्या कहा रहा है पूरी आपकी इको सिस्टिम लग गई थी हम जो भी समझते थे भगवान ने जो समझ दी थी लेकिन समझ से जादा समर्पन बहुत बड़ा था लिए और जहां समझ से समर्पन जादा होता है वहाँ देश और दुनिया को अर्पन करने की ताकत भी होती है और वो हमने करके दिखाया है और जिस रास्ते पर हम चले की नीतियों को लेकर इस कोरोना कालखन में अपने आपको आगे बढ़ाया वह अपने आपने के उधार नहीं है और अलुभाव भी हम करते हैं हमने देखा है माने जी भारत आच दुनिया की माने जी भारत आच दुनिया की जो बड़ी कौनामिज है उसमें सबसे तेजी से विक्सित हो रही बड़ी अर्थ गवस्ता है माने जी इस कोरोना कालखंड में भी हमारे किसानों ने रेकोर्ड पैदावर की सरकार ने रेकोर्ड खरीदी की दुनिया के अनेज देशों में जहां खाने का संकट पैदा हुआ और आपको पता होगा सो साल पहले जो आपदाई थी उसके जो रिपोर्ट है उस बही बाद कही गई है कि बिमारी से मरने वालों की जैसे तादाथ है वैसी भूख से मरने वालों की भी बड़ी तादाथ है उस समय के सो साल पहले की रिपोर्ट में इस देश ने इसी को भूख से मरने ने दिया असी करोड से अधिक देश वात्सियों को मुक्त राशन उपलब्द कराया और आज भी करा रहे है मन्यद्र जी हमारा टोटा एक्सपोर्ट हिस्टोरीकली है हाईएस लकॉड पर है और यह कोरणा काल में है कुरूसी एक्सपोर्ट एटियासिक दूपे टॉप पर कहुचा है सबपर एक्सपोर्ट नई उचाहितर बढ़ रहा है मोबाईल फॉन एक्सपोर्ट अभुत पुरबुर्दी हुई है कईयों को परिशानी हो रही है यहाँ मंदिर भारत का कमाल है कि आज देश डिफेंस एक्सपोर्ट में भी अपने पहचान बना रहा है एप्रियाई और एप्रियाई मानियते जी प्लीज प्लीज मानने सदर्श करने मैंने सभी मानने सदर्शों को परया प्रयापत अवसर दिया हैं लेकिन मानने सदर्श आपने जब बोला तो मैंने कहा कि कोई भी इस सदन में नेता बोल रहा है कोई टिपना टिपनी करेंगे लेकिन आज आप ये उचित व्यार नहीं है सदन के नेता बोल रहा है सदन की गरिमा को बना रहा है ये मेरा आप से आख रहा है आपको मैं बोलने का मोगा दूआ ठीक है माने परदान लंटी प्लीज आज़ा आपको मोगा दूआ माने सदन की प्लीज माने आज समझेंगे समझाएंगे आप पूरा सुनो सब समझाएंगे सदन में थोड़ी बहुत टोका टोकी तो आवशक होती हैं जड़ा गर में रहती हैं लेकिन जब सीमा के बहार जाता है तो जड़ा लगता है कि हमारे साथ ही ऐसे हैं माने अधर जी उनकी पार्टी के एक MP ने चर्चा की शुरुवात की थी और यहां से कुछ छोटा मोटा नोग जोग चल रहा था और मैं मेरे कमरे से स्क्रीन पर देख रहा था है कि हमारे मंतरी पर लाजी पीशे गए सब को रोका और वहां से चलेंज आई कि अगर हमारे रोको गए तो तुम्हारे नेता का यह हाल करेंगे कि इसी का यह हो रहा है क्या मानिया देख जी आप आप ने आपको अपना सियार सुधारने की पोशिस तो करनी चाहिए आपको मानता हूं जीतना की आप उसके आपका सियार सीफ हो गया है जिन लोगों रिजिस्टर करना है आपके इस पराक्रम को कर लिया है जिधाना के ओ कर रहे हो इस सत्र में तो कोई आपको ने निकालने मंगा नहीं मैं आपको गरट देथा हूं इस जगा से अरे वे ऐसे ही बच गयो मन्य देख जी FDI और FPI का रिकॉर्ड निवेश आज भारत में हो रहा है दिन्यूबाल एनर्जी के खेत्र में आज हिंदुस्तान दुनिया के Top 5 कंट्री में है मन्य देख जी ये सब इसलिए संभव हुआ है कि कोरोना कायन में इतना बड़ा संकट सामने होने के बावजुदी अपने कर्तवय को निभाते हुए इस संकट के काल में देश को बचाना है तो रिफार्म जरूरी थी और हमने वो जो रिफार्म किये उसका परिड़ाम है कहा जम इस तरीके स्थिति पहागर पहुँचे मानिय अदिक जी MSN आदे सब्सक्राइब प्लीश सहीद आप बेटिये आउ द्योग को गलत तरीका है आपका जरूरी सपोर्ट दिये ऐसे निचले आपको प्रक्रियाओं को सरल किया आत्म निर्भर भारत का जो मिशन है उसको हमने चरिताथ करने के लिए भरपूर कोशिश की ये सारी उपलब्दिया ऐसे हालत में देश ने हासिल की है जब अंतराश्चिस्तर पर अर्थिक जगद में बहुत बड़ी उथल पातल आज भी चल रही है सप्लाइचेन पुरी तरह चर्मरा गई है लोजिस्टिक सपोर्ट में एक संकट मैदा हुई है दुनिया में सप्लाइचेन की वेचे से केमिकल फटिलाइजर पर कितना बड़ा संकट आया है और भारत आयात करने पर इपंडिपंडेंट है कितना बड़ा अर्थिक बोज देश पर आया है पूरी विश्व में हालत पड़ा हुई है लेकिन भारत ने किसानों को इस पीडा जहलने के लिए मजबूर नहीं किया भारत ने वो सारा बोज देश ने अपने कंदों पर उठाया और किसान को टांस पर नहीं होने दिया है भारत ने फर्टिलाजर की सप्लाई को भी निरंतर जारी रखाए कोरोना के संकटकाल में भारत नम्भी खेकी को अपने छोटे किसानों को संकट किसे बहार निकानने के लिए बड़े फैसले ही है मैं कभी कभी सोचता हूँ जो लोग जड़ों से कटे हुए लोग है दो दो चार चार बिड़ी से महलों में बैठने के आदत हो गई है वो देश के छोटे किसाने की क्या समझा है वो समझी नहीं पाए उनके अगल वगल में जिन किसानों की उनकी पहुंच थी उससे आगे देश नहीं पाए है और मैं कभी ऐसे लोगों को पूछना चाहता हूँ कि छोटे किसानों के परती आपकी इतनी नफरत क्यों है क्या आप छोटे किसानों के कल्यान के लिए आप रोडे एकताते रहते हो छोटे किसानों को इस संक्र में रालते हो मांडियों तेजी अगर गरीबी से मुक्ति चाहिए तो हमें हमारे छोटे किसानों को मजबूत बनाना होगा ग्रामीन अर्थेवावस्ता को मजबूत बनाना है तो हमारे छोटे किसानों को मजबूत बनाना होगा अगर हमारा छोटा किसान मजबूत होता है छोटी सी जमिन होगी दो हेक्टर की भूमी होगी तो भी उसको आधूनिक करने का वो प्रयास करेगा नया सिखने का प्रयास करेगा और उसकी ताकत आएगी तो देश की अर्थरचना को भी ताकत मिलेगी और इसलिए आधुलिकता के लिए छोटे किसानों की तरफ ध्याम देने का अमरा प्रयास है लेकिन छोटे किसानों के प्रती जिन लोगों के मन में नफ्रत है जिन्होंने छोटे किसानों के दुखदब नहीं जाना है उनको किसानों के नाम पर अपनी राजनीती करने का कोई हक नहीं बनता है मान्यत जी इस बात को हमें समझना होगा सेक्रो वर्षों का गुलामी कालखन उसकी जो मानसिक्ता है वो आजादी के 75 साल के बाद भी कुछ लोग बदल नहीं पाए ये गुलामी की मानसिक्ता किसी भी राश की प्रगती के लिए बहुत बड़ा संकट होती है लेकिन मानने हैं देख जी आज देश्ता में चित्र देखता हूँ एक ऐसा समुदा है एक ऐसा वर्ग है आज भी वो गुलामी की मानसिक्ता में जीता है आज भी उन्नीश्वी सदी के काम उस सोच उन्सी में जकड़ा हुआ है और बिश्वी सदी के जो कानून है वही कानून उसको कानून लगते हैं महने अध्यक जी, गुलामी की मान शिटता, 19 वी सदी का रहन सें, 20 वी सदी के कानून, 21 वी सदी के आकांच्छाए पूरी नहीं कर सकते, 21 वी सदी के अनुकुल हमें बड़लाओ बहुत जरूरी है, महने अध्यक जी, जिस बड़लाओ के हम अस्विकार क्या है, उसका प्रणा योजनाबन दो हजार छे में प्लानी दो हजार छे से दो हजार चौदा तक का उसका हाल देखिए दो हजार चौदा के बाद उसकी तेजी आई यूपी में सर्यू नहर परी योजनाः सब्तर के दसक में शुरू हुई और उसकी लागत सौ गुना बढ़ देगी हमारे आने के बाद हमने उसकाम को पूरा किया कैसी जो कैसी फोसे क्या परीके है यूपी का अर्जुन डैम परियोजनाः दो हजार नौ में सुरी हुई दो हजार सत्रा तक एक तिहाई खर्चा हुआ हमने इतने कम समय में इसको प्रोन कर दिया अगर कॉंग्रेश के पास इतनी सक्ता थी इतने सालों तक सक्ता थी तो चार धान को वो आल वेदर सडकों में परिवेरित कर सकते थे जोड सकते थे लेकिन नहीं किया वोटरवे सारी दुरिया वोटरवे का समत्त है हमारा ही देश था कि हमने वोटरवे को नकार दिया आज हमारी सरकार को वोटरवे पर काम कर ला रहा है पुरहने अप्रोच से गौरबपूर के कारखाना बंध होता था हमारे अप्रोच से गौरबपूर का फर्टिला जयता कारखाना चुरू होता है मानिय अदर जी मानिय अदर जी ये लोग ऐसे हैं जो जमीन से कटे हुई है उसके कारण उनके लिए फाइल की मुवमेंट फाइल मैं से इनेचर करके कौन अगला मुलाकाती आएगा उसी के इंतिजार में जो रहते हैं आपके लिए फाइल सब कुछ है हमारे लिए 130 करोर देशवाश्यों का लाइप बहुत हो आप फाइल में खोये रहे हम लाइप बदलने के लिए जी जान से जिटे हुए लोग आज उसी का परणाव है प्रदान मती ग्रती शक्ती मास्टर प्लान एक भुलिश्चे के प्रोश टुक्रों बहें एक आदा का मोहा रहा है रोड बन रहा है फिर बिजली वाला आ करके खुदाई करता है वो ठी ठीक होता है फिर पानी वाला आ करके खुदाई करता है उस सारी संबस्राइब से बहारा करके हमने डिस्षिंग लेवल तक गति शक्ति मास्टर प्रान के दिशा में हम काम कर रहे हैं उसी प्रकार से हमारा देश की विश्रस्ता को देखते हुए मल्टी मोले ट्रांसपोर्स सिस्सिम उस पर हम बड़ा जोड दे र देख जी नेशना हाइवे बन रहे हैं रेलवे लाइनों का पिज़्दी करांस हो रहा है आज देश नए एरपोर्ट्स हैलिपोर्ट्स और वाटर ड्रॉम का नेटवर्क खड़ा कर रहा है देश के छे लाग से गाओं में अब तिक गण्वाइवर नेटवर्क के लिए काम चल रहा है मानिया देख जी यह सारे काम ऐसे हैं जो रोजगार देते हैं जादा से जादा रोजगार इनी कामों से मिलता है आज देश की आवश्यक्ता है और अबूतपुर्वन निवेश भी हो रहा है और तुसरी से रोजगार भी बढ़ना है पिकास भी बढ़ना है और इसलिए आज देश उस दिशा में काम कर रहा है मने दगी जितनी जादा अर्थ वैवस्ता ग्रो करेंगी उतने ही रोजगार के अउसर प्यदा होंगे और इसी लक्ष को लेकर के पिछले साथ साल से हमने इन चीजों पर फोकस किया है और उसका प्रणाब है हमारा आपने निर सक्टर में हमारा उत्पाद बढ़ रहा है उत्पादन बढ़ रहा है हात मंदिर भारत अभ्यान के वह हम आज ग्लोबल वेल्यू जैन के हिस्से बन रहे हैं यह अपने आप में भारत के लिए अच्छी निशानी है हमारा बड़ा फोकस MSME और टेक्सनाइल जैसे लेबर इंसेंटिव सेक्टर में MSME की परिभासा में हमने सुधार करके उसको भी नए अवसर दिये हैं अपने छोड़े उद्यों को सुरसित करने के लिए MSME के लिए सरकार ने इस कोरोना के विकट कांखन में तील लाग करोड रुपिये की विशेश योजना भी शुरूर की है और उसका लाग हमारे MSME शेक्टर को मिला ले और इसका बहुत बढ़िया स्टड़ी SBI ने किया है SBI का स्टड़ी कहता है कि साड़े तेरा लाग MSME इस योजना के करण बरबाद होने से बच गए है SBI का स्टड़ी कहता है देड करोण नोक्रिया बची है और करीब 14% MSME लोन्स के करण NPA होने की जो संभावना थी उससे बच गए है माने जग जी जो सदसे जमीन पर जाते है वो इसके प्रभाव को देख सकते है विपक्स के भी कई साथ ही मुझे बिलते हैं कहते हैं कि आप ये से योजना ने बहुत बड़ा लाब किया है MSME शेक्टर को इस संकर्की गड़ी में बहुत बड़ा सहारा दिया है मान जग जी उसी प्रगारते मुद्रा योजना कितनी सफल रही है हमारी मा का है बहने कितनी उस ठेतर में आई है लाखों लोग बिना गारंटी बैंक से लोन लेकर गए आज अपना स्वर रोजगार के दिशामें आगे बड़ें और खुद तो करते हैं एक आज दो लोगों को रोजगार भी देते हैं स्वनिती योजना स्ट्रीट वेंडर कभी हमने सोचा नहीं पहली बार आजाने के बात स्ट्रीट वेंडर सो बैंक के अंदर से लोन मिल रहा है और हमारा स्ट्रीट वेंडर डिजिटल टांजिक्शन कर रहा है और करोर समीकों को लाब मिल आए हमने गरीब समीकों के लिए दो लाग करोड रुपे से ज़्यादा खर्च किये आत्मनिवार भारत रोजगार योजना के तहद हजारों लाभारतियों के खाते में हमने सीधे पैसे टांसफर किये मानियर्देजी इंदस्री को गदी देने बहतर इंफ्रास्रक्टर की बहुत जरूरत होती है पी-एम गतिशक्ती नेस्टर प्लांट मास्टर प्लांट यह हमारे लोजिस्टिक कोस्ट को बहुत कम करेगा और इसके कारण देश में भी माल सस्ते में पहुँच पाएगा और एक्सपोर्ट करने वाले लोग भी दुनिया के साथ कम्पेटिशन कर पाएगे और इसलिए टी-एम गतिशक्ती प्लांट आने वाले दिनों बहुर लाब पारक होने वाला है मन्यदेजी सरकान ने एक और बड़ा काम किया है नए इक्षेत्रों को एंट्रेप्रेणर्स को उसके लिए हमने ओपन कर दिया है आत्मनेर भारत योजना के तहत स्पेस दिफेंस ड्रॉंस माइनिंग को प्रावेट सेक्टर को आज देश के विकास में भागिदार बढ़ने के लिए हमने निमंत्रित किया है देश में एंट्रेप्रेणर्स के लिए बैतल महोर बनाने के लिए सिंपल टैक्स सिस्टिम की शुरुवाद हजारों कम्प्लाइंसिज हमारे देश में आदाज ऐसी वहर डिपार्टमेंट ये लाओ वो लाओ एक अगर लाओ वो नाम लाओ वो सारा करीब 25,000 कम्प्लाइंसिज हमने खतम किये है आज मैं तो राज्यों से भी आगर करूँगा कि वे भी डून डून कैसे कम्प्लाइंसिज खतम करे देश के नागरीकों को परिशानी हो रही है उसको समझे हम लोग आज देश में इस प्रकार के बेरियस हटाएं जा रहे है डॉमेस्टिक इंडूस्टिक को लेवल प्लेफील्ड देने के लिए एक के बाद एक कदम हम उठाते जा रहे है माने अद्ध जी अग देश उस पुरानी अवधाना से बहाल निकल रहा है हमारे देश में सोच बन गई कि सरकार ही भाग्य विदाता है तुम्हें सरकार पर ही निर्भर रहना पड़ेगा तुम्हारी आचा आपने अच्छा है कोई पूरी ने कर सकता है सरकार ही करेगी सब कुछ सरकार देगी यह हम लोग ने इतना इगो पाल के रखा था और उसके कारण देश के सामर्थ को भी चौट पहुची है और इसलिए सामान्य युवान के सपने युवापोसल उसके रास्ते हमने सिरे से सोचना शुरू किया सब कुछ सरकार करती है ता नहीं है देश वाचियों की ताकत अनिक बुना जादा होती है वो सामर्थ के साथ अगर संकल को साथ जुड़ जाते तो पढ़ना मिलता है आप देखिए 2014 के पहले हमारे देश में सिरफ 500 स्टार्ट अप थे जब अफसर दिया जाता है देश के नवजवानों को क्या प्रणाम आता है इन साथ साल में 2014 के पहले 500 स्टार्ट अप इस साथ साल में साथ हजार स्टार्ट अप इस देश में काम चाहिए ये मेरे देश के युवाओं की ताकत है और उसमें युनिकॉन बन रहे है और एक-एक उनिकॉन याने हजारों करोड की उसकी वैलू तय हो जाती है मालियद्र जी और बहुत ही कम समय में भारत के उनिकॉन सेंचुरी बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं यह बहुत बड़ा एज़ू है हजारों करोड की कमपणी बनने में पहले दस्वं को लगी जाते थे आज हमारे नवजवानों की ताकत है सरकार की नीतियों के खाराण साल दो साल के अंदर हजारों करोड के कारोबार को उनके आसपास वो देख पा रहे है आज मानिये तक जी हम स्टार्ट अप्स यूनिकॉंस में इस मामले में दुनिया में टॉप थ्री में पहुँच गए है कौन हिदुस्तानी होगा जिसको गर्वन ही होगा लेकिन ऐसे समय इस सरकार का अंत विरोध करने की जिनको आदर लग गई है सुबह सुबह सुरू हो जाते हैं और यहां मैंने देखा हमारे अधिरंजन जी कह रहे थे क्या रखा है मोधी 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 करते रहे तो है यही कर रहे थे बनसार लोग मोधी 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 बोल रहे है खाट को बोल रहे है आप लोग है सुबह सुबह होते ही शुरू हो जाते हैं एक पल आप लोग एक पल बोधी के बिला नहीं विता सकते हैं अरे मोधी तो आपकी प्रावर सकती है एक बोल रहे हैं ना कुछ लोग देश के नौजवानों को देश के एंटर्परियर्स को देश के वेल्ड क्रियेटर्स को उनको डनाने में आनन्द आता है उनको भैवित करने में आता आता है उनको गुमरा करने में आता आता है देश का नौजवान उनकी बाते सुन नहीं रहा है इसके कान देश आगे बढ़ रहा है माने देश जी आज जो उनिकॉन है यही उसमें से कुछ मल्टी नेशनल कंपनिया बनने का सामर करते में लेकिन कॉंग्रेस में ऐसे लोग बैठे हैं जो कहते हैं जो हमारे उद्धे भी है उनके लिए कहते हैं और आपको भी जानकर क्या आश्चरे होगा क्या कहते हैं वो कहते हैं यह उद्धे भी लोग कोरोना वाइरस का वेरियंट बताइए क्या हो गया हमारे देश के उद्धे में एक कोरोना वाइरस के वेरियंट है क्या हम क्या बोल रहे हैं इसके लिए बोल रहे हैं कोई जड़ा आपके अंदर बैठे तो जड़ा बोलो तो से भी यह क्या हो रहा है पार्ट एक नुक्सान हो रहा है। माने कई जो उत्यास के सबस जो लोग इत्यास से सबक नहीं लेते हैं वो इत्यास में खो जाते हैं साट से अच्छी का दायका उनके सभी प्रमूग लोग उसमें आ जाते हैं जो देश का नितुत्व करते थी उस कालखन की बाद कर रहा हूँ साट से अच्छी के दसक बे क्या narrative होता था Congress के ही सप्ता साथी Congress के सांस रहे करके शूप हो बने वाले लोग यह वही लोग पंडित नहरू जी की सरकार को और स्रीमत हिंद्रा गांधी जी की सरकार को क्या कहते थे यह तो टाटा बिल्ला की सरकार है इस सरकार को तो आठाभिर्ला चला रहे हैं, 60-80 दसक तक यही बातें बोली जाती थी, नहरुजी के लिए बोली जाती थी, इंद्रेजी के लिए बोली जाती थी, और आपने उनके साथ भगीदारी की सत्ता में, लेकिन उनकी आदतें भी देनी, आप भी उसी भाषा को बोल रहे हो, मैं देख रहा हूँ, आप इतने नीचे गए हो, इतने नीचे गए हो, हाँ, मुझे लगता है कि आज पंचिंग बैग बदल गया है, लेकिन आपकी आदत नहीं बदली है, मुझे भी स्वास हैं, यही लोग सदन में कहने की हिम्मत करते थे, भार्दों बोलते ही थे, जाम होत देख रहा है, जाम होई नहीं शकता है, बदाओ, इसमें आनंदार है, को यह सा इंदुस्तान के लिए सोच सकता है क्या, कि में की इन इंडिया होई नहीं सकता है, अरे भाई, आपको तकलिफ होगी, हम आंकर के करेंगे, ठीके यह बोलो, देश को को गाली देते हो, जी, द देश की युवाश्शक्ति ने, देश के इंटर्पणर ने करके दिखाया है, आप मजाक के विशे बन गए हो, और मेक इन इंडिया की सफलता, आप लोगों को कितना जर्द रे रही है, यह मैं बनी भाती समझ पा रहा हूँ, मानियत्यक जी, मेक इन इंडिया से कुछ लोगों को तकली भी इस बात के लिए हैं, क्योंकि मेक इन इंडिया का मतलब है, कमिशन के राष्टे बन, मेक इन इंडिया का मतलब है, ब्रस्टाचार के राष्टे बन, मेक इन इंडिया का मतलब है, तीजोरी भरने के राष्टे बाइब और इसलिए मेंकिन इंडिया का इविरोगता है भारत के लोगों के सामर्थ को नजर अंदाज करने का पाप देश के लगून दमियों के सामर्थ का अपमान देश के युवाओं का अपमान देश की इनोवेटिव चम्ता का अपमान मानियद दग जी देश में इस प्रकार का नकारात्वक्ता का निराशा का वातावरण खुद निराश हैं खुद सफल नहीं हो पा रहे हैं इसलिए देश को असफल होने करने के जो खेल चल रहे हैं उसके खिलाब देश का नवजवान बहुत जाग चुका है जागरुद हो चुका है मानियद दग जी पहले जो सरकार चलाते देश और जिन्होंने पचास साल तक देश की सरकारे चलाई मेकइन इंडिया को लेकर उन का क्यारभीय था सिर्फ डिफेंस सेक्टर को हम देखे तो सारी बाते समझ आती थी वो क्या करते थे कैसे करते थी क्यों करते थे किसके लिए करते थे पहले सालों में क्या होता था नए एक्विप्मेंट खरीदे के लिए प्रोस्य चलती थी, सालों तक चलती थी और जब फाइनल नेड़े होता था तब वो चीज पुरानी हो जाती थी अब बताईए, देश का क्या बना? आउट अपडेट हो जाती थी और हम पैसे देशे से हमने इन सारी प्रोसेस को सिंप्लिफाई किया सालों से पैंडिंग डिफेंस सेक्टर के जो इश्यू थे उसको हमने निप्ताने का प्रयास किया पहले किसी भी आधुनिक प्रेट्फों या एक्विप्मेंट के लिए हमें दूसरे देशों की दरब देखना पड़ता था जरूरत के समय आपाधाभी में आयुत खरिदा जाता था यह लाओ वो लाओ कौन पूस्ता है भई हो जाए यहां तक कि स्पैर पार्ट्स के लिए भी हम अन्य देशों पर निर्भर रहें दूसरों पर निर्भर होकर इस देश की सुरुप्षा निश्चित नहीं कर सकते हैं हमारे पांस यूनिक ववस्ता होनी चाहिए हमारे अपनी ववस्ता होनी चाहिए रक्षा खेतर में आत्म निर्भर होना ये राष्ट्र सेवा का भी बहुत बड़ा काम है और जो मैं देश के नवजवानों को भी आवाहन करता हूँ कि आप अपनी केरिये में इस खेत्र को चूनिए हम ताकत के साथ खड़े होंगे माने दजी इस बजेट में भी हमने ज्यादा से ज्यादा रक्षा उपकरान भारत में ही बनाएंगे भारतिये कंपनियों से ही खरी जेंगे ये बजेट में प्रावधान किया है भारते लाने के रास्तों बंद करने की दिशा में हमारी सेनाओं के जरूर पूरी होने का अधावा हम एक बड़े डिफेंस एक्सपोर्टर बनने का सपना लेकर के चल रहे हैं और मुझे विश्वास है ये संकल पूरा होगा मैं जानता हूँ कि रक्षा सोधों में कितनी बड़ी ताकतें पहले अच्छे अच्छों को खरीज लेती थी ऐसी ताकतों को मोधी ने चुनोती दिये और इसलिए मोधी परूं की नाराजी ने गुस्सा होना भी बहुत स्वाबा भी कर और उनका गुस्सा प्रगेट भी होता रहता है मने दगी विपक्ष के हमारे सुखे को साथियों ने यहाँ मेंगगाई का मुद्दा भी उठाया अच्छा लगता देश का भी भला होता अगर आपके चिंता तब भी होती जब कॉंग्रेस के नित्रुत्म में यूपिय की सरकार थी यह दर्द उसमय भी होना चाहिए था आप साइद भूल गए हैं मैं जर आपको याद दिलाना चाहता हूँ कॉंग्रेस सरकार के आखरी पांच सालों में लगबग पूरे कारकाल में देश को डबल दीजीट मेंगाई की मार जिलनी पड़ी थी हमारे आने से पहले यह स्थिती थी कॉंग्रेस की नीतियां ऐसी थी कि सरकार खुद मानने लगी थी कि मेंगाई उसके नियंतर्ण से बाहा रहा है दो हजार ज्यारा में ततकानिन वित्त मंत्री जी ने लोगों से बेशर्मी के साथ कह दिया था कि मेंगाई कम करने के लिए किसी अलादिन के जादू की उमिद न करें यह आपके नेताओं की और संवेजन सिल्ता हमारे चिदंबरंब जी जो कि इन दिनों इकोनोमी पर अकबारों में लेक लिखते हैं जब सरकार में थे तब क्या कहते थे उस समय के नेता क्या कह रहे थे आपके वो कहते थे 2012 में उन्हों ने कहा था कि लोगों को 15 रुपिय की पानी की बोतल और 20 रुपिय की आश्क्रिम खरिदे में तकलिव नहीं होती लेकिन गेहूं चावल पर एक रुपिया बढ़ जाए तो बरदास्त नहीं के होता ये आपके नेताओं के बयान याने महंगाई के प्रती कितना असम्वेदन से रुपिया था ये चिंता का कारण है मन्यद्र जी मंगाई देश के सामान ने मानवी से सीधा जुड़ा हुआ मुद्दा है और हमारी सरकार ने NDA सरकार ने पहले दिन से सतर्क और सम्वेदन सिल रह करके इस मसली को बारिकाई से हैंडल करने का प्यास किया है और इसलिए हमारी सरकार महेंगाई नियंतर को अपनी वित्तिय पॉलिशी का प्रात्मिक लक्ष बनाया हमने मन्यत्र जी सो साल में आई इतनी बड़ी महामारी के इस कालखंड में भी हमने प्रयास किया कि महंगाई और जरूरी चीजों की किमत आस्मान न चुए सामान ने मानवी के लिए सामान ने मानवी के लिए दादा आपके काम की बास है अरे आपके काम की बास है मैं जालोने है आपके काब आएगा थोड़ा बे आगे जाओ के तो आपके काब आएगा महंगाई और जरूरी चीजों की किमत आस्मान न चुए सामान ने मानवी के लिए खास कर गरीब के लिए महंगाई बरदाज की सीमा से बाहर न हो और महंगाई को नियंतरण में रखने के लिए हमने क्या किया है यह आँक्रे खुद बता रहे हैं कॉंग्रेस के जहां महंगाई दर डबल डिजिट में थी दस प्रतिशत से जादा थी वहीं 2014 से 2020 के 2014 से 2020 महंगाई पांच प्रतिशत से कम रही है पांच प्रतिशत से कम रही है कोरोना के बावजूद आपको मैं बोलने देना चाहता हूं तो कि आगे आगे मज़ा होने अपने समय में वैश्वीक परिस्थित्यों की दुहाई देकर पल्ला जार लेते थे वैसे महंगाई पर कॉंग्रेस के राजबें पंडित नहरू जी ने लाल के लिए से क्या कहा हां वो जरा आपको मैं बताना चाहता है पंडित नहरू देश के पहले प्रदान मंत्री लाल के लिए से वोल रहे हैं डेखिये आपकी इछाँ रहती हैं आपके नेता कहेंगे बज़ा हागया पंडित नहरुजी ने लाल किले पर से कहा था और ये उस जमाने में कहा गया था तब ग्लोबलाइजेशन इतना नहीं था नाम महत्र का भी नहीं था उस समय नहरुजी लाल किले से देश को संबोधन करते हुए क्या कह रहे हैं कभी कभी कोरिया में कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है इसके चलते बस्तूओं की किमते बढ़ जाती है इती नहरुजी बारत के पहले प्रदान मंत्री कभी कभी कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है इसके चलते वस्तुओं की किमते बढ़ जाती है और यह हमारे नियंत्राण से भी बहार हो जाती है देश के सामने देश का पहला प्रदान मंत्री हाद उपर कर देता है आगे क्या कहते है देखो जी आपके काम की बात है आगे कहते है पंडित नहरु जी आगे कहते है अगर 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 अमेरिका में भी कुछ हो जाता है तो इसका असर भी वस्तों की किमत पर पड़ता है सोचिये सोचिये तब महिंगाए की समस्या कितनी गंबीर थी कि नहरु जी को लाल किले से देश के सामने हाथ उपर करने पड़े थे नहरु जी तब कहा था मानियत्यक जी अगर कॉंग्रेट्स सरकार आज सब्ता में होती क्या देश का नसीब है देश बज गया लेकिन आज अगर आप होते तो महिंगाए कोराने कोरोना के खाते में जमा करके जाड करके निकल जाते हैं आप लोग लेकिन हम बड़ी सम्वेजन जिल्ता के साथ इस समस्या को महत्वपून समझ करके उसके समाधान के लिए पूरी ताकत से काम कर रहे हैं आज दुनिया में अमेरिका और OECD देशों में अमेरिका और OECD देशों में महंगाई 7 प्रतिशत है करीब करीब 7 प्रतिशत लेकिन माने देख जी हम किसी पर ठीकरा फोड़ करके भाब जाने वालों में से नहीं हैं हम इमामदारी से प्रयास करने वालों में लोग हैं जिम्मेवारी के साथ देश वार्षियों के साथ खड़े वने वाले लोग माने देख जी इस सदन में गरीबी कम करने की भी बड़े बड़े आंकड़े दिये गए लेकिन एक बाद भूल गए इस देश का गरीब इतना विश्वाद गाती नहीं है कि कोई सरकार उसकी बलाई के काम करे और फिर उसको ही सत्ता से बार करे ये देश के गरीब के सभाव में नहीं है आपकी ये दुर्दसा इसलिए आई क्योंकि आपने मान लिया था कि नारे देकर के गरीबों को अपनी चुंगाल में फसाये रखोगे लेकिन गरीब जाग गया गरीब आपको जान गया इस देश का गरीब इतना जागरूत है कि आपको 44 सीटों पर सिमेट दिया 44 सीट पर लागर गर गर रोग दिया कॉंग्रेस 1971 से गरीबी हटाओं के नारे पर चुनाव जीतती रही थी 40 साल बाद गरीबी तो हटी नहीं लेकिन कॉंग्रेस कॉंग्रेस सरकार ने नई परीबाशा दे दी माने अध्यक जी बेश के नवजवानों ने इन बातों को जानना बहुत जरूरी है और अध्यक जी आप देखिए कि ये डिस्ट्रप तब करते हैं कि उनको अंदाज आता है चोट बड़ी गहरी होने वाली है उनको मालूम है उनको मालूम है कि मुसिवत में फसे हैं आज और कुझे लोग बोल करके भाग जाते हैं और जेलना ऐसे वेचारों को पड़ता है मानिय अध्यक जी चालीस साल बात कॉंग्रे गरीबी तो नहीं अटी लेकिन गरीबों ने कॉंग्रेस को हटा दिया और कॉंग्रेस ने क्या किया मानिय द्रिक जी कॉंग्रेस ने गरीबी की परिभाचा बदल दी 2013 में 2013 में एक ही जटके में उन्होंने कांगज पे कमाल करके 17 करोर गरीब लोगों को अमीर बना दिया ये कैसे हुआ इसकी सचाई देश के युवाओं को पता होना चाहिए मैं आपको उधान देता हूँ आपको बालू करे मारे देश में पहले रेलीबे में फर्सक्लास, सेगंड ग्लास, थर्ड ग्लास होता था जो फर्सक्लास होता था एक लाइन लिखी रहती थी दरवाजी के बाज़े गल में सेगंड ग्लास में दो लिखी रहती थी फर्सक्लास में तीन इनको लगा ये फर्सक्लास वाला ज़रा मैसेड ठीक नहीं है तो उन्होंने एक लाइन निकालती ये इनके तरीके ऐसा ही है और उनको लगता है कि वह गरीबी हड़ गई और उन्होंने सारे उसके बेचिक नौंस बदल करके कह दिया है 17 करों गरीब नहीं जिने जाएंगे इस प्रकार से आखड़े बदलने का काम वो करते रहे हैं मान्य अद्दक जी मैंने तो समझने की बहुत कोशिश की शाहिद कोई समझ पाया हो ऐसा तो मुझे अभी कोई मिला नहीं है लेकिन जो कोई समझ पाया होगा तो मैं समझ लेके लिए तयार हुँ ऐसे ऐसे कुछ बाते सुई खाय थो मन्य दिख जी सदन में राष्ट को लेकर बाते हुए ये बाते हरान करने वाली है मैं मेरी बात रखने से पहरे एक बात दोराना चाहता हूँ और मैं कोट कर रहा हूँ ये जानकारी बेहत हैरत में डालने वाली है कि बंगाली, मराथे, गुजराती, तमील, आंद्र, उडिया, असमी, कंडर, मलियाली, सिंधी, पंजाबी, पठान, कश्मीरी, राजपूत और हिंदुस्तानी बाशा भासी जनता से बसा हुआ विशाल मद्यभाग कैसे सेंकडो वर्सों से अपनी अलग पहचान बनाए हैं इसके बावजूद इन सबके गुंदोष, कमोदोष एक से हैं इसकी जानकारी पुरानी परंपरा और अभी लेकों से मिलती है साथ ही इस पूरे दौरान वेस्पस्ट रूप से ऐसे भार्तिये बने रहे जिनकी राष्टिये विरासत एक ही थी और उनकी नैतिक और मानसिक विशेश्टाएं भी समान थी एक कोटेशन है अज्यक्ष महवद आए हम भारतियों की इस विशेश्टा को बताते हुए इस कोटेशन में दो सब्दों दौर करने वाले हैं राष्ट्रिय विरासत और ये कोट पंडित नहरुजी का है ये बात कही थी नहरुजी ने और अपनी किताब भारत की खोज में है हमारी राष्टिय विरासत एक है हमारे नाइतिक और मानसिक विशेश्टाएं एक है क्या भिना राष्ट के ये संभव है इस सदन का ये कहकर भी अपमान किया गया कि हमारे समिधान में राष्ट शब्द नहीं आता सम्वेधान की प्रस्तावना में लिखा राष्ट परने में नाएं ये हो नहीं सकता कॉंग्रेज ये अपमान क्यों कर रही है मैं इस पर विस्तार अपने बात रखूँगा मान्यद जी राष्ट कोई सत्ता या सरकार की विवस्ता नहीं है मान्यद जी हमारे लिए राष्ट एक जीवित आत्मा है और इससे हजारों साल पे देश्वासी जुडे हुए हैं और जूजते रहे हैं हमारे हाँ विष्णु पुराण में कहा गया है ये किजी बाज़वाले ने नहीं लिखा है विष्णु पुराण में कहा गया है उत्रम यत समुदर्ष्य हिमाद्रेश्चे विदक्षणम वर्सतत भारतम नाम भारती यत्रसंतती ही यानि समुद्र के उत्तर में और हिमाद्रे के दक्षिन में जो देश है उसे भारत कहते हैं तता उनकी संतानों को भारती कहते हैं विष्णु पुराण का इस लोग अगर कॉंग्रेस के लोगों को स्विकारियन नहीं है तो मैं एक और पोर्ट इस्तिमाल करूंगा कुछ जीजों से आपको अलर्जी हो सकती है मैं कोड कह रहा हूँ एक च्छां आता है मगर इतिहास में विरल ही आता है जब हम पुराने से बाहर निकल कर नए यूग में कदम रखते हैं जब एक यूग समाप्त हो जाता है जब एक देश की लंबे समय से दबी हुई आत्मा मुक्त होती है ये भी नहरुजी के ही बोल है आखिर किस नेशन की बात नहरुजी कर रहे जी ये नहरुजी कह रहे है और मानिय द्धिजी यहाँ तमील सेंटिमेंट को आग लगाने की भारिक कोशिश की गई राजनीति के लिए कॉंगरेश की जो परंपरा अंगरेशोस के विरासत में आई दित्ती है तोडो तोडो और राज करो तोडो और राज करो बाटो और राज करो लेकिन मैं आज तमिल भाषा के महा कवी मान्यत्य जी तमिल भाषा के महा कवी और स्वतंत्र सेनानी आदर्णिय सुब्रमन्यम भारती ने जो लिखाता मैं यहाँ दोहराना चाहता हूँ तमिल भाषी लोग मुझे ख्षमा करें मेरे उच्चारों में कोई गल्ती होतो लेकिन मेरा आदर्णिय भावना में कोई कमी नहीं है सुब्रमन्यम भारती जी ने कहा था मन्नुम इमय मले एंगल मले पन्नरुम उपनित नुलेंगल नुले पार मिशे एधोरू नुल इधु पोले पून निलोर भारत नन्डे घल नाडे ओड रुवोम इक्ते इमक किले इडे इसका भावार्थ जो उपलब्द है वो इस तरह का है सुब्रमन्यम भारती जी कहते है जो उन्होंने तमील भाषा में कहा है उसको मैं अनुवात जो भाव में जो पलब्द हुआ है मैं कह रहा हूँ सम्मानित जो सकल भिश्व में महिमा जिन की बहुत रही है अमर ग्रंद से वे सभी हमारे अमर ग्रंद वे सभी हमारे उपनी शदों का देश यही है काइंगे यस हम सब इसका यह है स्वर्निम देश हमारा आगे कौन जगत में हम से यह है भारत देश हमारा यह है भारत देश हमारा यह सुब्रमने भारती जी की कविता का भाव है यह वो संस्कूती है और मैं आज तमिल के समनागरिकों को सल्यूट करना चाहूंगा जब जब हमारे सीडियस रावत दक्षिन में हेलिकॉप्टर के खस्मात में उनका नीधन हुआ और जब उनका बोड़ी तमिलाणू में हवार डेटने की तरब ले जाने के लिए रास्ते पर गुजर रहा था मेरे तमिल भाई मेरी तमिल बहने लाखों की संख्या में गंटों तक कतार में खड़ी रही थी रोड़ पर कोई सुतना नहीं संदेश में इंतजार करते खड़ी रही थी और जब जब सीडियस रावत का बोड़ी वहां से निकल रहा था तब हर तमिल वासी बहर तमिल वासी गवरों के साथ हाद उपा करकर के आँख में आशु के साथ कहता था वीर बनक कम वीर बनक कम वीर बनक कम ये मेरा देश है लेकिन कंग्रेश को हमेशा से इन बातों से नफरत रही है विभाजन कारी मान सिकता उनके डिने में गुज़ गई है अंग्रेश चले गए लेकिन बातों राज करो ये नीती कंग्रेश ने अपना चरित्र बना दिया है और इसलिए ही आज कंग्रेश टुकडे टुकडे गेंग की लीडर बन गई है माने सदर्शे माने सदर्शे प्लीज बैने सभी माने सदर्शें को प्रयाप समय प्रयापसर दिया था जब सदन के नेता बोल रहे है ये अप्रयादित महाचरण आपका ठीक नहीं है ये सदन की करिमा नहीं है जो लोग तंतर की प्रक्रियाद से हमें रोक नहीं पा रहे हैं वो यहाँ अनुशाचन हिन ता करके हमें रोकने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन इसमें भी विफलता मिलेगी मानिय अध्यक्ष महोदाए कॉंग्रेस पार्टी का सत्ता में आने की इच्छा फतम हो चुकी है लेकिन जब कुछ मिलने वाला नहीं है तो कम सकम बिगाड़तो दो ये फिलोसफी पराच निराशाबादी लेकिन उस मोह में बरबाद करकर के छोड़ेंगे इस मोह में देश में वो बीजबो रहे हैं जो अलगाव की जड़ों को मजबूत करने वाले हैं सदन में ऐसी बाते हुई कि जिसमें देश के कुछ लोगों को उक्साने का भरपूर प्यास किया रहा है अगर पिछले साथ साल से कॉंग्रेस के हर कारणा में हर गतिवीदी उसको बारी किसे देखेंगे तो हर चीज को अगर धागे में बात करके देखेंगे तो इनका गेम प्लान क्या है वो बिलकुल समझ में आता है और वो ही मैं आज उनका खुला कर रहा हूँ मानिय अद्दग जी आपका गेम प्लान कोई भी हो मानिय अद्दग जी ऐसे बहुत लोग आए और चले गए लाखों कोशी से की गई अपने स्वार्तवस की गई लेकिन ये देश अजरा अमर है इस देश को कुछ नहीं हो सकता आने वालों को इस प्रगार की कोशिच करने वालों को हमेशा कुछ नुकुछ गवाना पड़ा है ये देश एक था स्रेष्ट था ये देश एक है ये देश स्रेष्ट है और स्रेष्ट रहेगा इसी विश्वास के साथ हम आगे बढ़ रहे है माने अद्धिये माने अद्धिये माने अद्धिये यहाँ कर्तवियों की बात करने पर भी एत्राज जटाया गया है उससे भी कुछ लोगों को पिड़ा हुई है कि देश का प्रधान मंत्री कर्तविय की बात क्यों करता है कर्तविय की चर्था हो रही किसी बात को समझ के अभाव से या बद इरादे से विकृती से घर देना विवात खड़ा कर देना ताकि खुद लाइम लाइट में रहे बहरान हो अचानक कॉंग्रेस को आप कर्तविय की बात चुपने लगी है आप लोग अधिर अंजन जी आप बैठिये आप बैठिये बैठिये अरे आप ठी जिन्द्गी बोलते है रह रहा है आपका वही काव है मान्यद्गी मान्यद्गी आप लोग मान्यद्गी आप लोग कहते रहते हैं कि मोदी जी नहरू जी का नाम नहीं लेते हैं तो आज मैं आपकी मुराद बराबर पूरी कर रहा हूँ आपकी प्यास बुजा रहा हूँ देखे कर्तवियों के सबन में कर्तवियों के सबन में कर्तवियों के सबन में नहरू जी ने क्या कहा था ज़रा मैं आज कोट सुनाता हूँ मान्यद्गी पंडित महरुजी देश के प्रधम प्रदान मंत्री उन्होंने क्या कहा था मैं आपसे फिर कहता हूँ कि आजाद हिंदुस्तान है आजाद हिंदुस्तान की सालगिर हम मनाते है लेकिन लेकिन आगे है समय शीक्ष सिखने में काम आएगा तैयरी करो लेकिन आजादी के साथ जिम्मेदारी होती है और कर्तब ये को ही दूसरे सब्दों में जिम्मेदारी कहते है इसलिए कोई समझना हो तो मैं समझा दूँ कर्तब ये को दूसरे सब्दों में जिम्मेदारी कहते है अब ये पंडित नहरू का कोट है मैं आप से फिर कहता हूँ कि आजाद हिंदुस्तान है आजाद हिंदुस्तान की साल गिरह हम मनाते हैं लेकिन आजादी के साथ जिम्मेदारी होती है जिम्मेदारी करतव्य खाली हुकूमत की नहीं जिम्मेदारी हर एक आजाद सक्ष की होती है और अगर आप उस जिम्मेदारी को महसूस नहीं करते अगर आप समझते नहीं तब पूरी तोर पर आप आजादी के माने नहीं समझे और आप आजादी को पूरी तोर से बचा नहीं सकते हैं ये करतव्य के लिए देश के प्रत्याम प्रदान मंत्री पंडित नहरुजी ने कहा था लेकिन आप उसको भी भूल गए आप उसको भी भूल गए मान्य दग्ये मान्य दग्ये मैं सदन का ज्यादा समय लेना नहीं चाहता हूँ आप वो भी थत गए हैं मान्य दग्ये हमारे यहां कहा गया है शना शह कनस्टईव विद्याम अर्थच साधयत शने नस्टे कुतो विद्या कने नस्टे कुतो धलम अर्थात विद्या ग्यान के लिए एक एक पल महत्वपुन होता है संपत्ती संसाधनों के लिए एक एक कन जरूरी होता है एक एक शन बरबात करके ग्यान हासिल नहीं किया जा सकता और एक एक कन बरबात किया गया छोटे छोटे संसाधनों का समुच्चतीत प्रयोग नहीं किया गया तो संसाधन गर्थ हो जाते हैं मैं कंग्रेस और उसके सहियोग्यों से कहूंगा आप ये मन्थन जरूर कीजिए कि कहीं आप इत्यास के इस महत्वकून अहम छन को नस्थ तो नहीं कर रहे हैं मुझे सुनाने के लिए मेरी आलोचना करने के लिए मेरे दल को कोशने के लिए बहुत कुछ है कर सकते हैं अब और आगे भी आगे भी करते रहिए मोकों की कमें नहीं है लेकिन लेकिन आजहादी के अमरित काल का समय पच्चोते पच्चतर वर्स का समय भारत की विकास यात्रा में सकार आत्मक योगदान का समय है मैं विपस्के और यहाँ पर बैठे हुए भी सभी साथियों से और इस सदन के माध्यम से देश वाचियों से भी आजहादी के इस अमरित महोसव के परवपर आगर करता हूँ निवेदन करता हूँ अपेच्चा करता हूँ कि आओ इस आजहादी के अमरित महोसव को हम नए संकल्पों के साथ आत्म निर्भर भारत बनाने के संकल्प के साथ एक जूट होकर हम लग जाएं कोशिश करें पिछले 75 साल में जहां जहां कम पड़े हैं उसको पुरा करें और आने वाले 2047 के सतावी वर्ष बनाने देश क कैसा बनाना है उसका संकल्प लेकर के आगे बड़े देश के विकास के लिए मिल करके काम करना है राजनिती अपने जगा पर है हम दलगत भावनाओं से उपर उट करके देश की भावनाओं को लेकर के जीए चुनाओं के मैदान में जो कुछ करना है करते रही है लेकिन हम देश हित में आगया हैं, इसी एक पेक्षाइक रखता हूँ, आजादी के सौ बर्स जब होंगे, ऐसे ही सदन में जो लोग बैठे होंगे, वो जुरूर चर्चा करेंगे, कि ऐसी मजबूत नीव पर, ऐसी प्रगति के पर पहुंची हुई, सो साल की उसी आत्रा के बाद, दे स्वर्णी भरत के निर्मार में, हम कोई पोताई न बरते हैं, पूरे सामर्त के साथ उसमें काम में लगे, मल्य अद्यक जी, मैं फिर एक बार, प्लाष्ट पती जी के उद्भधन को, धन्यवाद प्रस्ताव को, अनुमोधन करता हूँ, और मैं, इस सदन में, चर्चा में इसके बाउजित भी, मैंने सभी विश्यों को स्पास करने का प्रयास किया है, बहुत बहुत धन्यवाद